दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. देखिए दोस्तों, बहुत लोगों को मछली खाना पसंद नहीं होता है, लेकिन यकीन मानिए इस वीडियो को देखने के बाद से आप चाहेंगे कि मुझे मछली ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि इसमें मैं जो फ़ायदा आपको बताऊंगा वो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को देखिए ज़रूर और आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, मछली खाने से क्या फ़ायदा होता है, आइए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। इसमें मछली में मुख्य रूप से vitamin A, vitamin B, vitamin C पाया जाता है। इसमें आयरन और कैल्शियम भी मिलता है। इसकी फास्फोरस और सेलेनियम सामग्री शरीर के लिए खास तौर से ज़रूरी है। क्यों? आइए इसको और विस्तार से आपको बताता हूँ। एक नंबर, मछली खाने से हड्डी मजबूत होता है और अगर गठिया का रोग है, किसी को गठिया का तकलीफ है तो उसमें भी आराम मिलता है। दूसरा, इससे आंखों की रोशनी तेज़ होती है। अगर बढ़ती उम्र के कारण आपके आंखों की रोशनी में कमी आ रही है तो मछली खाइए, इससे आपके आंखों की रोशनी तेज़ होगी। नंबर तीन, मछली खाने से दिमाग तेज़ होता है। इससे आपको याददाश्त बढ़ाने में मदद मिलेगा दोस्तों, तो ज़रूर खाइए मछली। इसके अलावा सबसे ज़रूरी चीज़, खास तौर से महिलाओं में ये जुनून है कि हमको वज़न कम करना है, वज़न घटाना है, तो दोस्तों मछली खाइए। मछली खाने से वज़न कम करने में, घटाने में मदद मिलता है। इसके अलावा इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में आपको, हमको, सबको घर से बाहर तो निकलना ही पड़ता है। तो दोस्तों मछली खाने से सूरज की जो तेज़ रोशनी होती है, पारा बैगनी किरण होती है, उससे बचने में मदद मिलता है। और जो स्किन बर्न होता है धूप के वजह से, उसको आप मछली खाते हैं तो उसमें कमी होगा, बहुत मदद मिलेगा। इसके अलावा स्किन आपका जो है चमकदार रहता है। अगर आपका उम्र ज़्यादा है लेकिन आप मछली हमेशा खाते हैं तो आपका skin चमकदार होने की वजह से आप कम उम्र के दिखाई देंगे, तो ये भी फ़ायदा है दोस्तों। इसके अलावा अगर आपके चेहरे पर मुहासा है, अगर आप मछली का सेवन करते हैं, मछली खाते हैं, तो आपका जो चेहरे पर मुहासा है उसमें कमी आएगी। जो कील मुहासे चेहरे पे हो जाते हैं, डॉक्टर के पास जा कर के आप सैकड़ों हजारों रुपया खर्च करते हैं इलाज के लिए, तो बेहतर है कि आप मछली खाइए और खा करके कील मुहासे से छुटकारा पाइए। इसके अलावा दोस्तों, ख़ास तौर से ये महिलाओं में देखा जाता है कि औरतों में देखा जाता है, उनको बाल अपना चमकदार और सुनहरा चाहिए। इसके लिए बहुत सारा बाजार से शैम्पू और तरह तरह के केमिकल अपने बालों पर लगा करके और भी नुकसान कर लेते हैं। तो बेहतर है कि कुदरती इलाज कीजिए। मछली खाने से आपका बाल स्वस्थ रहता है। तो है ना दोस्तों फ़ायदेमंद चीज़। देखिए दोस्तों, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन बहुत सारे डॉक्टरों से मैंने राय लिया और इस नतीजे पर पहुँचा कि इतना जो चीज़ है हमें अपने व्यूअर को बताना चाहिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठाए।
दोस्तों, आपके आसपास में जो डॉक्टर हैं उनसे राय लीजिए। अगर मेरा कहा हुआ बात सही है तो वापस आकर के हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस video को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना चाहिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सके। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।